हेलो दोस्तों, हम कर रहे हैं चैप्टर थ्री Indeterminate Form और पिछली वीडियो में हमने इसकी एक्सरसाइज 3.3 के बेसिक कंसेप्ट को और एग्जांपल्स को समझा। आज हम करेंगे एक्सरसाइज के क्वेश्चंस। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट दिया गया है, limit x x tend to pi by two, function है कोस एक्स, इसकी पावर है कोस एक्स। तो सबसे पहले हम इसको वाई के को लेट कर लेंगे और फिर देखो यदि हम यहाँ पर pi by two limit direct put करते हैं तो cos pi by two means cos 90 degree, cos 90 degree पर हमारे पास होता है जीरो के इक्वल, तो ये यहाँ से क्या हो जाएगा जीरो की पावर जीरो, तो हमारे पास फॉर्म आ जाएगी जीरो की पावर जीरो Indeterminate Form. तो इसके लिए सबसे पहला स्टेप हमारा क्या होता है, taking log on both sides. इस पावर को आगे लेके आने के लिए हम लॉग लेते हैं बोथ साइड, तो यहाँ से क्या हो जाएगा log y equal to limit x x tend to pi by two cos x into में लॉग कोस एक्स। देखो यहाँ पर हमने लॉग लिया तो लॉग की हमारे पास एक आइडेंटिटी होती है, लॉग ए की पावर यदि बी होती है तो इसको हम कुछ इस प्रकार से लिखते हैं बी इंटू में लॉग ए। तो वही हमने किया है यहाँ पर, जो कोस एक्स था ऊपर उसको आगे लिया है और इसके इंटू में हो जाएगा लॉग कोस एक्स, जो कि कोस एक्स यहाँ पर था। अब देखिए यहाँ पर लिमिट पुट करके देखते हैं, cos pi by two means cos ninety degree, तो यहाँ पर तो हो जाएगा जीरो, फिर लॉग इंटू में कोस एक्स है तो यहाँ पर पाई बाई टू करेंगे तो जीरो हो जाएगा, लॉग जीरो पर हमारे पास होता है इनफाइनाइट, तो हमारे पास ये हो जाएगा जीरो इंटू में इनफाइनाइट फॉर्म। इस फॉर्म को सोल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, ये हमारे पास दो फंक्शन होते हैं यहाँ पर एफ एक्स एंड ये हमारे पास जी एक्स है। किसी भी एक को नीचे लेके आते हैं तो इसको नीचे लेके आएंगे, log y equal to limit x x tend to pi by two, यहाँ से देखिए लॉग कोस एक्स और इसको नीचे लेके आएंगे तो देखो हम क्या कर सकते हैं, कोस एक्स को one, one by secant x की फॉर्म में लिख सकते हैं, तो अपॉन में आके ये हो जाएगा सीकेंट एक्स। अब यहाँ पर लिमिट पुट करके देखते हैं तो देखिए cos pi by two means cos ninety degree यहाँ पर जीरो, फिर लॉग जीरो पर क्या हो जाएगा हमारे पास इनफाइनाइट, एंड यहाँ पर सीकेंट पाई बाई टू करेंगे तो ये भी 90 डिग्री पर इनफाइनाइट होता है, तो हमारे पास ये आ जाएगी इनफाइनाइट अपॉन में इनफाइनाइट फॉर्म। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं, अप्लाई अल हॉस्पिटल रूल। इसके अकॉर्डिंग आप देखें log y equal to limit x x tend to pi by two, सबसे पहले लॉग के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये हो जाएगा वन अपॉन में कोस एक्स, फिर हम कोस एक्स का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस साइन एक्स, माइनस यहाँ पर लगा देते हैं। फिर देखिए सीकेंट एक्स है, इसका डिफ्रेंसिएशन जब हम करते हैं तो ये हो जाएगा सीकेंट एक्स इंटू में टेन एक्स, और यहाँ से आप देखें ये क्या हो जाएगा ऊपर माइनस साइन एक्स अपॉन में कोस एक्स, ये हो जाएगा यहाँ से टेन एक्स अपॉन में है सीकेंट एक्स इंटू में टेन एक्स, तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा टेन एक्स से टेन एक्स। फिर हमारे पास यहाँ से क्या रह जाता है log y equal to limit x x tend to pi by two one upon में सीकेंट एक्स और यहाँ से ये माइनस है, तो वन अपॉन में सीकेंट एक्स को हम किसके इक्वल लिख सकते हैं, कोस एक्स के। तो ये हो जाएगा कुछ इस प्रकार से log y equal to limit x x tend to pi by two minus cos x, और यहाँ पर ये लिमिट पुट करेंगे एक्स की जगह, तो कोस 90 डिग्री पर हमारे पास क्या होता है जीरो के इक्वल, तो ये नेगेटिव है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये हमारे पास जीरो के इक्वल आएगा। तो यहाँ से हमारे पास क्या जाएगा log y equal to zero, और हम बोथ साइड एंटी लॉग लेंगे ताकि लॉग यहाँ से रिमूव हो जाए, तो ये हो जाएगा y इक्वल टू की पावर जीरो, और किसी की पावर में यदि जीरो होता है तो हमारे पास होता है वन के इक्वल। अब हम क्या करेंगे, जो हमने y लेट किया था यहाँ पर, जो क्वेश्चन की स्टेटमेंट है उसको y की जगह लिख देंगे limit x x tend to pi by two into में कोस एक्स की power cos x equal to आ जाएगा वन के हमारा सॉल्यूशन। अब इसी तरीके से सेकंड पार्ट करते हैं। इसकी स्टेटमेंट है limit x x tend to one x minus one की पावर एक्स माइनस वन। तो देखिए यदि हम डायरेक्ट यहाँ पर लिमिट पुट करते हैं एक्स की जगह वन, तो वन माइनस वन जीरो और ऊपर भी वन माइनस वन जीरो, तो ये हो जाएगा जीरो की पावर जीरो फॉर्म। तो सबसे पहले हम इसको y के को लेट कर लेंगे और अब हम क्या कर देंगे, taking log on both sides, तो ये हो जाएगा log y equal to limit x x tend to one, ये आगे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा एक्स माइनस वन इंटू में log x माइनस वन। अब देखिए यहाँ पर अब लिमिट को पुट करते हैं तो वन माइनस वन यहाँ से तो जीरो और यहाँ से one minus one zero, log zero पर आपको पता है क्या होता है इन्फाइनाइट के इक्वल, तो ये हमारे पास आ जाएगी जीरो इंटू में इन्फाइनाइट फॉर्म। इसके लिए हम क्या करते हैं, ये दो फंक्शन हमारे पास f x and g x, इसके लिए हम क्या करेंगे, किसी भी एक को नीचे लेके आएंगे तो ये हो जाएगा log y equal to limit x x tend to one, इसको नीचे लेके आते हैं तो इस प्रकार से हो जाएगा log x minus one upon में वन अपॉन में एक्स माइनस वन। अब यहाँ पर लिमिट को पुट करते हैं तो देखो यहाँ पर वन पुट करेंगे तो वन माइनस वन जीरो, तो ऊपर हो जाएगा log जीरो और log जीरो पर हमारे पास होता है इन्फाइनाइट, तो ऊपर इन्फाइनाइट। यहाँ पर देखो वन अपॉन में यहाँ पर वन पुट करेंगे एक्स किस गए तो one minus one zero, something upon में जीरो भी हमारे पास इन्फाइनाइट के इक्वल होता है, तो ये फॉर्म हमारे पास आ जाएगी इन्फाइनाइट अपॉन में इन्फाइनाइट। इसके लिए हम क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं अप्लाई अल हॉस्पिटल रूल। इसके अकॉर्डिंग आप देखें log y equal to limit x x tend to one, सबसे पहले log के रिस्पेक्ट में करेंगे तो वन अपॉन में एक्स माइनस वन। अब हम एक्स माइनस वन के रिस्पेक्ट में करेंगे तो एक्स के लिए यहाँ पर वन हो जाएगा। फिर देखो इसका जब हम करते हैं तो ऊपर माइनस एंड अपॉन में हो जाएगा एक्स माइनस वन का यहाँ पर होल स्क्वायर। यहाँ पर देखिए इसकी पावर वन है तो इसको इससे कैंसिल कर देंगे और ये चला जाएगा ऊपर, तो कुछ इस प्रकार से हो जाएगा limit x x tend to one, ये माइनस है ना तो माइनस इंटू में एक्स माइनस वन, और यहाँ से हम लिमिट को पुट करते हैं वन तो ये हो जाएगा जीरो, तो हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा log y equal to zero. Both side anti log लेंगे ताकि ये log यहाँ से रिमूव हो जाए, तो ये हो जाएगा y equal to ई की पावर ज़ीरो और यहाँ पर y की वैल्यू हम पुट कर देंगे। हमारे पास जो इक्वेशन थी limit x x tend to one x minus one की power x minus one equal to one के, तो हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। अब हम करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट का थर्ड पार्ट। इसकी स्टेटमेंट है limit x x tend to zero x की पावर x। तो देखो सबसे पहले लिमिट पुट करते हैं तो ये क्या हो जाएगा जीरो की पावर जीरो फॉर्म। इसके लिए हम क्या करेंगे, लेट कर लेंगे इसको, let y equal to limit x x tend to zero x की पावर x, और यहाँ पर क्या ले लेंगे, टेकिंग log बोथ साइड्स। तो देखिए क्या जाएगा, log y equal to limit x x tend to zero और log की आइडेंटिटी के तहत यह आगे आ जाएगा x, x इंटू में log x। अब आप देखें यहाँ पर लिमिट पुट करेंगे तो ये क्या आ जाएगा जीरो इंटू में, यहाँ पर ये जीरो हो जाएगा, log zero आपको पता है इन्फाइनाइट के इक्वल होता है, तो हमारे पास आ जाएगा जीरो इंटू में इन्फाइनाइट फॉर्म। इस फॉर्म को आ जाने के बाद हम क्या करते हैं, किसी भी एक फंक्शन को नीचे लेके आते हैं, इनमें से इसको नीचे ले आएंगे तो ये कुछ इस प्रकार से हो जाएगा log y equal to limit x x tend to zero log x upon में वन अपॉन में x। यहाँ से हम लिमिट को पुट करके देखते हैं तो log zero पर इन्फाइनाइट और देखो वन अपॉन में जीरो होगा तो समथिंग अपॉन में जीरो हमारे पास क्या होता है इन्फाइनाइट के इक्वल, हमारे पास आ जाएगी इन्फाइनाइट अपॉन में इन्फाइनाइट फॉर्म। अब हम यहाँ से क्या कर देंगे, अप्लाई अल हॉस्पिटल रूल। तो इसके अकॉर्डिंग आप देखें ये क्या हो जाएगा, log y equal to limit x x tend to zero. सबसे पहले log x है, इसका डिफ्रेंशिएशन जब हम करेंगे तो ये हो जाएगा वन अपॉन में x, नीचे है वन अपॉन में x, तो इसका जब हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन अपॉन में x का स्क्वायर, और यहाँ से इस x को इससे कैंसिल कर देंगे तो यहाँ से क्या रह जाता है माइनस एक्स, और यहाँ पर जब हम लिमिट को पुट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा जीरो, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा log y equal to zero. और अब देखिए एंटी लॉग लेकर इस log को यहाँ से रिमूव करेंगे तो ये हो जाएगा y इक्वल टू ई की power zero, y equal to one, y की वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पर, ये क्या हो जाएगा limit x x tend to zero x की power x equal to one, इसका हमारे पास आंसर आ जाएगा। अब हम करते हैं फोर्थ का पार्ट। ये क्या है, limit x x tend to one, function है one minus x square, power है वन अपॉन में log वन माइनस एक्स। तो देखें इसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पर लिमिट को पुट करके देखते हैं डायरेक्ट कौन सी फॉर्म हमारे पास बन रही है ये, तो वन माइनस वन यहाँ पर जीरो हो जाएगा। फिर देखो वन अपॉन में log इंटू में वन माइनस एक्स, तो वो x की जगह वन करेंगे तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा। log zero पर आपको पता है इन्फाइनाइट होता है और ये ऊपर वन है तो वन अपॉन में इन्फाइनाइट जीरो के इक्वल होता है, तो हमारे पास जीरो पावर जीरो फॉर्म बन जाएगी।
तो सबसे पहले इसको हम लेट कर लेंगे, let y equal to limit x x tend to one, one minus x square की पावर वन अपॉन में log वन माइनस एक्स। अब देखें हम ले लेंगे log, taking log on both sides, तो ये क्या हो जाएगा log y। देखिए log हम क्यों लेते हैं, जो हमारे पास पावर होती है ना इसको आगे लेके आने के लिए हम log लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए limit x x tend to one, ये आगे आ जाएगा वन अपॉन में log one minus x into में log one minus x square. अब हम यहाँ पर डायरेक्ट लिमिट पुट करके देखते हैं, तो ये देखिए क्या हो जाएगा वन अपॉन में log वन माइनस एक्स, तो यहाँ पर देखिए x की जगह वन करेंगे तो जीरो हो जाएगा, log zero पर हमारे पास क्या हो जाएगा इनफाइनाइट। फिर ऊपर भी आप देखें यहाँ पर वन करेंगे तो one minus one zero, log zero पर हमारे पास क्या होता है इनफाइनाइट, हमारे पास आ जाएगी इनफाइनाइट अपॉन में इनफाइनाइट फॉर्म। देखो वैसे आपको मैं बताऊँ log zero पर हमारे पास होता है माइनस वन माइनस इनफाइनाइट के इक्वल, लेकिन माइनस का हमारे पास यहाँ पर कोई रोल नहीं होता, केवल हमें ये देखनी है इनफाइनाइट अपॉन में इनफाइनाइट फॉर्म बन रही है या नहीं। तो यहाँ पर हम अब क्या कर देंगे, अप्लाई कर देंगे, अप्लाई अल हॉस्पिटल रूल। इसके अकॉर्डिंग आप देखें क्या हो जाएगी log y equal to limit x x tend to one, तो देखो यहाँ पर log के रिस्पेक्ट में जब हम करते हैं तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन में वन माइनस एक्स स्क्वेयर, और यहाँ पर माइनस एक्स स्क्वेयर इसके रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू एक्स। फिर देखो अपॉन में यहाँ पर क्या है log इंटू में वन माइनस एक्स, log के रिस्पेक्ट में करेंगे ये क्या हो जाएगा वन अपॉन में वन माइनस एक्स, और माइनस एक्स है तो इसके रिस्पेक्ट में यहाँ पर क्या हो जाएगा इंटू में माइनस वन, इस माइनस से इसको कैंसिल कर देते हैं और इसको हम ऊपर ले जाते हैं, तो हमारे पास ये क्या, क्या हो जाएगा limit x x tend to one, one upon में इसको देखिए हम कुछ इस प्रकार से लिख देंगे वन का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर, तो हमारे पास ये फॉर्मूला आता है a square minus b square, इसको हम किसके इक्वल लिखते हैं a plus b a minus b, कुछ इसी प्रकार से इसको लिख देंगे वन माइनस एक्स इंटू में वन प्लस एक्स, इसको हम ऊपर ले जाएंगे यहाँ पर आ जाएगा वन माइनस एक्स और ये वन यहाँ पर आ जाएगा, तो इन दोनों को कैंसिल कर देंगे। यहाँ से हमारे पास क्या रहता है log y equal to limit x x tend to one, one upon में वन प्लस एक्स, और यहाँ से हमारे पास इंटू में टू एक्स भी था तो इंटू में टू एक्स हो जाएगा। अब हम लिमिट को पुट करते हैं तो देखो ऊपर वन पुट करेंगे, यहाँ पर एक्स किस गए तो ऊपर टू, यहाँ पर वन करेंगे तो वन प्लस वन ये भी टू, यहाँ से क्या आ जाएगा वन, तो हमारे पास क्या आ जाएगा log y equal to one, anti log लेकर log को रिमूव करेंगे तो ये हो जाएगा y इक्वल टू ई की पावर वन, और y की वैल्यू हम पुट कर देंगे जो हमारे पास इक्वेशन थी क्वेश्चन में, limit x x tend to one, one minus x square की पावर वन अपॉन में log इंटू में वन माइनस एक्स।
equal to e की पावर वन, तो हमारा ये कंप्लीट आंसर आ जाएगा। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन करते हैं। सेकंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है limit x x tend to a x minus a की पावर दी गई है एक्स माइनस ए। तो सबसे पहले लिमिट पुट करके देखते हैं, यहाँ पर एक्स की जगह ए पुट करेंगे तो ये क्या जाएगा ए माइनस ए यहाँ पर जीरो। ठीक इसी प्रकार से पावर में भी ए माइनस ए होगा तो ये हो जाएगा जीरो की पावर जीरो फॉर्म। तो इस फॉर्म को आ जाने के बाद हम क्या कर लेंगे, इसको लेट कर लेंगे, let y equal to limit x x tend to a x minus a की पावर एक्स माइनस ए। फिर देखिए इतना करने के बाद हम क्या कर लेंगे, taking log on both sides, तो यहाँ से क्या आ जाएगा लिमिट, देखो इस तरफ क्या आ जाएगा log y equal to limit x x tend to a, और जो हमारे पास ये पावर में है ना ये आगे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा x माइनस ए इंटू में log x माइनस ए। यहाँ पर अब हम लिमिट पुट करके देखते हैं, तो यहाँ से देखो x की जगह a put करेंगे ये, तो a माइनस ए हमारे पास यहाँ से जीरो, फिर मल्टीप्लाई log इंटू में यहाँ पर a करेंगे तो यहाँ पर भी a माइनस ए जीरो, और log zero पर हमारे पास होता है इनफाइनाइट के इक्वल, तो हमारे पास ये आ जाएगी जीरो इंटू में इनफाइनाइट फॉर्म। इस फॉर्म को आ जाने के बाद हम क्या करते हैं, हमारे पास ये दो फंक्शन होते हैं इस प्रकार से, किसी भी एक फंक्शन को नीचे लेके आते हैं कुछ इस प्रकार से, जैसे जी एक्स है तो इसको नीचे लेंगे एफ एक्स को, या फिर आप जी एक्स को नीचे लिया कुछ इस प्रकार से, तो इस तरीके से हम इसको नीचे लेके आते हैं और सोल्व करते हैं। तो देखो यहाँ पर इसको नीचे लेके आएंगे तो कुछ इस प्रकार से हो जाएगा limit x x tend to a log x minus a upon में वन अपॉन में एक्स माइनस ए। अब हम यहाँ पर लिमिट को पुट करके देखते हैं, तो देखो यहाँ पर ए होगा तो a minus a zero, log zero पर हमारे पास इनफाइनाइट, ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर a minus a zero something upon में जीरो हमारे पास इनफाइनाइट के इक्वल, तो हमारे पास क्या हो जाएगी इनफाइनाइट अपॉन में इनफाइनाइट फॉर्म। ये फॉर्म आ जाने के बाद हम क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं अल हॉस्पिटल रूल। तो अप्लाई अल हॉस्पिटल रूल, इसके अकॉर्डिंग आप देखें log y को आपको साथ साथ लिखना है, log y equal to limit x x tend to a, ये देखो इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे log के रिस्पेक्ट में हो जाएगा x minus a one upon में, फिर देखो अपॉन में क्या है वन अपॉन में x माइनस ए, इसका जब हम करेंगे डिफ्रेंशिएशन तो ऊपर तो हो जाएगा माइनस एंड अपॉन में हो जाएगा x माइनस ए का स्क्वायर। तो यहाँ से देखो इसकी पावर वन है, इसको किससे कैंसिल कर देते हैं, इसको ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा limit x x tend to a minus, देखो ये माइनस है ना, इसको ऊपर लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा यहाँ से आके x इंटू में ए, लिमिट पुट कर देते हैं, यहाँ पर ए होगा तो ये जीरो हो जाएगा, तो हमारे पास यहाँ से जीरो आ जाएगा। तो देखो ये हमारे पास क्या आ जाएगा log y equal to zero, anti log लेंगे, कुछ log को यहाँ से रिमूव करेंगे तो ये हो जाएगा y इक्वल टू की power zero, y equal to one. इसकी स्टेटमेंट की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देंगे, क्या है limit x x tend to a x minus a की power x minus a equal to one, इसका सोल्यूशन आ जाएगा। नेक्स्ट हम करते हैं ये क्या है limit x x tend to infinite function है वन प्लस ए अपॉन में एक्स की पावर एक्स। सबसे पहले यहीं पर लिमिट पुट करके देखते हैं, तो देखो वन प्लस ए अपॉन में यहाँ पर इनफाइनाइट करेंगे, इसकी पावर भी इनफाइनाइट हो जाएगी क्योंकि यहाँ पर भी एक्स है। अब देखो यहाँ पर इनफाइनाइट हो जाएगा इसका जब हम एलसीएम लेंगे, और आपको मैं बताना चाहूँगा इनफाइनाइट के साथ हम कुछ भी सम करें तो हमारे पास इनफाइनाइट के इक्वल आएगा। तो यहाँ अंदर क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट अपॉन में इनफाइनाइट की पावर भी इनफाइनाइट है। तो यहाँ से आप देखें क्या हो जाएगा, यहाँ से वन, वन की पावर इनफाइनाइट हमारे पास ये फॉर्म आ जाएगी। तो हमारे पास ये एक Indeterminate फॉर्म है। तो इसको सोल्व करने के लिए हम क्या कर लेंगे, यहाँ पर इसको y के इक्वल लेट करके इस तरीके से लिख लेंगे limit x x tend to infinite one plus a upon में एक्स की power x taking log both sides. तो ये हमारे पास हो जाएगा log y equal to limit x x tend to a, ये पावर आ गया जाएगी log वाले आइडेंटिटी से, यहाँ पर हो जाएगा log इंटू में वन प्लस ए अपॉन में एक्स, एलसीएम लेते हैं तो यहाँ पर भी एक्स होगा। अब लिमिट को पुट करते हैं यहाँ पर हम एक्स की जगह, देखो ये लिमिट इनफाइनाइट आएगी, यहाँ पर एक्स की जगह इनफाइनाइट पुट करेंगे तो इनफाइनाइट, फिर देखो यहाँ से इनफाइनाइट प्लस ए मतलब कि इनफाइनाइट अपॉन में क्या है, एक्स की जगह इनफाइनाइट पुट होगा तो इनफाइनाइट अपॉन में इनफाइनाइट वन, log वन पर हमारे पास क्या होता है जीरो के इक्वल, ये हमारे पास क्या आ जाएगी identity zero multiply infinite indeterminate forms form. तो इसके लिए हम क्या करते हैं, किसी एक फंक्शन को नीचे लेके आते हैं। तो यहाँ से देखिए log y equal to limit x x tend to infinite, इस x को नीचे ले आएंगे तो ये हो जाएगा log इंटू में x प्लस ए अपॉन में x। देखो मैंने यहाँ पर एलसीएम ले रखा है तो आपको इससे कंफ्यूजन नहीं होना है। फिर देखो इसको नीचे लेके आएंगे तो वन अपॉन में x। अब यहाँ पर हम लिमिट पुट करते हैं तो देखो यहाँ पर infinite plus a infinite upon में यहाँ पर इनफाइनाइट, तो यहाँ पर वन log वन पर जीरो, फिर वन अपॉन में यहाँ पर x की जगह इनफाइनाइट लिमिट पुट करेंगे, वन अपॉन में इनफाइनाइट आपको पता है जीरो के इक्वल होता है, जीरो अपॉन में जीरो फॉर्म हो जाएगी। इसी तरीके से हम यहाँ पर क्या कर देंगे, अप्लाई अल हॉस्पिटल रूल। इसके अकॉर्डिंग आप देखें log y equal to limit x x tend to infinite, log के रिस्पेक्ट में करते हैं तो ये हो जाएगा वन अपॉन में x प्लस ए अपॉन में x, या फिर आप वन ही लिख लो यहाँ पर, क्योंकि हमें इसका डिफ्रेंशिएशन करना होगा ए अपॉन में एक्स का। तो इसका डिफ्रेंशिएशन हम करेंगे तो यहाँ पर वन का तो जीरो हो जाएगा, एंड यहाँ पर क्या होगा, देखो इस तरीके से आप इसको मानो ए अपॉन में एक्स है ना, तो आप इसको इस तरीके से समझो, ये वन अपॉन में एक्स है, इसका इसका जब हम डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो ये क्या आता है माइनस वन अपॉन में एक्स स्क्वायर, और ए साथ में हम लिख लेंगे तो ये हो जाएगा माइनस ए अपॉन में एक्स स्क्वायर इस तरीके से। फिर देखो अपन ने वन अपॉन में एक्स स्क्वायर है, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो कुछ इसी प्रकार से हो जाएगा माइनस वन अपॉन में एक्स स्क्वायर, और यहाँ से हम क्या कर देंगे, देखो इसको माइनस को इससे कैंसिल, एक्स स्क्वायर से इसको एक्स स्क्वायर कैंसिल, फिर यहाँ पर वन प्लस ए अपॉन में एक्स। अब लिमिट पुट करते हैं तो देखो यहाँ से क्या जाता है इनफाइनाइट अपॉन में इनफाइनाइट मतलब कि वन, ये वन अपॉन में वन, फिर यहाँ से ए रह जाता है इंटू में ए अपॉन में देखो ये यहाँ से क्या है ए अपॉन में यहाँ पर देखो वन है, कैंसिल हो जाने के बाद तो हमारे पास ये क्या जाता है ए के इक्वल, तो log y यहाँ से हमारे पास आ जाएगा ए के इक्वल। तो इस प्रकार से हम लिख देंगे एंटी लॉग को रिमूव करके यहाँ पर y equal to e की पावर a, और जो हमारे पास क्वेश्चन था उसकी जो स्टेटमेंट थी उसकी जगह हम y की वैल्यू पुट करते हैं तो ये हमारे पास हो जाएगा limit x x tend to infinite one plus a upon में x की पावर x equal to e की पावर a, तो हमारे पास ये सॉल्यूशन हो जाएगा। थर्ड करते हैं इसका पार्ट, तो ये क्या है limit x x tend to zero, function है वन अपॉन में x की पावर टेन एक्स, आसान है बिल्कुल। सबसे पहले देखो लिमिट पुट करके देखते हैं यहाँ पर क्या होता है, वन अपॉन में जीरो तो ये हमारे पास जीरो हो जाएगा, फिर टेन जीरो पर जीरो होता है तो हमारे पास ये क्या हो जाएगी जीरो की पावर जीरो फॉर्म। अब हम क्या करेंगे इसको y के इक्वल लेट कर लेंगे और टेकिंग log बोथ साइड्स, तो ये क्या आ जाएगा log y equal to limit x x tend to zero, ये टेन एक्स आ गया जाएगा log वाली आइडेंटिटी के कारण, और यहाँ पर हो जाएगा इंटू में log वन अपॉन में x। अब देखो यहाँ पर लिमिट पुट करके देखते हैं तो टेन जीरो पर जीरो, फिर देखो यहाँ पर जीरो हो जाएगा, लेकिन log zero हमारे पास क्या होता है इन्फाइनाइट के इक्वल, तो हमारे पास क्या, इस फॉर्म के लिए हम क्या करते हैं किसी एक को यहाँ पर नीचे लेके आते हैं इनमें से, तो log y equal to limit x x tend to zero, tan x को नीचे हम लिखेंगे तो इसको हम कोट एक्स की फॉर्म में लिख देंगे, आपको पता ही है टेन एक्स को हम क्या लिख सकते हैं वन अपॉन में कोट एक्स, इसलिए हम इसको लिख देंगे log इंटू में वन अपॉन में एक्स, और ये क्या हो जाएगा अपॉन में आके कोट एक्स। अब देखो यहाँ पर लिमिट पुट करके देखते हैं तो यहाँ पर तो log zero हो जाएगा, log zero पर इन्फाइनाइट और कोट जीरो पर भी हमारे पास इन्फाइनाइट होता है, तो हमारे पास ये हो जाएगी इन्फाइनाइट अपॉन में इन्फाइनाइट फॉर्म। इसके लिए हम क्या करते हैं अप्लाई करते हैं अप्लाई अल हॉस्पिटल रूल, इसके अकॉर्डिंग आप देखें log y equal to limit x x tend to zero, सबसे पहले log के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये हो जाएगा वन अपॉन में वन अपॉन में एक्स इंटू में वन अपॉन में एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन अपॉन में एक्स स्क्वेयर, फिर देखो इस एक्स को इससे कैंसिल कर देते हैं, अपॉन में कोट एक्स है इसका डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा माइनस कोसिक स्क्वेयर एक्स, यहाँ से हमारे पास क्या जाता है माइनस वन यहाँ से और एक्स यहाँ से, माइनस वन अपॉन में एक्स, और देखो इस माइनस को इससे कैंसिल कर देते हैं तो वन अपॉन में एक्स अपॉन में यहाँ पर क्या रह जाता है cosec square x. Limit put करके देखते हैं, यहाँ पर जीरो रखेंगे एंड यहाँ पर जीरो रखेंगे, समथिंग अपॉन में जीरो हमारे पास इन्फाइनाइट के इक्वल, कोसिक जीरो पर हमारे पास अनडिफाइन होता है तो ये भी इन्फाइनाइट के इक्वल, इन्फाइनाइट अपॉन में इन्फाइनाइट फॉर्म अगेन आ जाएगी। अगेन हम यहाँ पर क्या कर देंगे अगेन अप्लाई अल हॉस्पिटल रूल, तो इसके अकॉर्डिंग आप देखें log y equal to limit x x tend to zero, यहाँ पर ये क्या हो गया था वन अपॉन में एक्स, इसका डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा माइनस वन अपॉन में एक्स स्क्वेयर अपॉन में था कोसिक स्क्वेयर एक्स, तो पावर के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये हो जाएगा टू कोसिक एक्स इंटू में, अब हम क्या करेंगे कोसिक एक्स का डिफ्रेंशिएशन, तो ये क्या हो जाएगा माइनस कोसिक एक्स इंटू में कोट एक्स, तो देखो इस माइनस से इसको कैंसिल कर देते हैं यहाँ से, और यहाँ पर क्या हो जाएगा limit x x tend to zero one upon में एक्स स्क्वेयर, ये देखो टू, और इस कोसिक की इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा कोसिक स्क्वेयर एक्स इंटू में कोट एक्स। और यहाँ से आप देखें कोसिक को हम किसके इक्वल लिख सकते हैं, cosec x equal to one upon में साइन एक्स। इसी तरीके से हम कोट एक्स को भी किसके इक्वल लिख सकते हैं, cot x equal to one upon में टेन एक्स। इनको हम ऊपर ले जाएंगे तो कुछ इस प्रकार से हो जाएगा limit x x tend to zero one upon में टू इंटू में आप देखें एक्स स्क्वेयर तो पहले से ही ऊपर है, तो इसको हम कन्वर्ट करेंगे साइन एक्स में तो ये हो जाएगा साइन स्क्वेयर एक्स अपॉन में एक्स स्क्वेयर इंटू में कोट एक्स हमारे पास हो जाएगा टेन एक्स अपॉन में वन। तो यहाँ से आप देखें लिमिट हमारे पास जीरो है और ये हमारे पास क्या हो रहा है साइन स्क्वेयर एक्स अपॉन में एक्स स्क्वेयर, तो हमारे पास ये आइडेंटिटी होती है ना limit x x tend to zero sine x upon में एक्स, यहाँ पर स्क्वेयर हो जाएगा तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, होल स्क्वेयर करके ये आइडेंटिटी हमारे पास वन के इक्वल हो जाती है। तो देखो यहाँ पर इसकी जगह तो हो जाएगा वन, फिर यहाँ पर हमारे पास रहता है वन अपॉन में टू और यहाँ से टेन एक्स, एक्स की जगह यहाँ पर हम लिमिट पुट करेंगे तो टेन जीरो पर हमारे पास जीरो होता है, तो ये हमारे पास हो जाएगा log y equal to one upon में टू इंटू में जीरो यहाँ से, और ये हमारे पास कंप्लीट जीरो के equal log y equal to zero, anti log लेकर इस लॉग को रिमूव करेंगे तो ये हो जाएगा y इक्वल टू ई की पावर जीरो, और यदि किसी की पावर में जीरो होता है उसको हम लेते हैं वन के इक्वल, तो ये हमारे पास इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। Y की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देते हैं, क्वेश्चन क्या था हमारे पास limit x x tend to zero into में वन अपॉन में एक्स की पावर टेन एक्स, और इसका सॉल्यूशन हमारे पास आया वन के इक्वल, तो इस प्रकार से हो जाएगा कंप्लीट। नेक्स्ट हम करते हैं अब शायद थ्री का हमने किया है ये, तो फोर्थ का हम करते हैं। ये है limit x x tend to pi by two into में साइन एक्स की पावर टेन एक्स। सबसे पहले वाई को लेट कर लेते हैं इसको, और देखो एक बार डायरेक्ट लिमिट पुट करके देख लेते हैं क्या होता है। साइन पाई बाई टू मतलब कि साइन नाइन्टी डिग्री, साइन नाइन्टी डिग्री पर हमारे पास वन के इक्वल होता है। फिर देखो यहाँ पर पुट करेंगे limit tan pi by two मतलब कि टेन नाइन्टी डिग्री पर हमारे पास अनडिफाइन होता है, इनफाइनाइट इसको लिखते हैं हम, ये हो जाएगा वन की पावर इनफाइनाइट फॉर्म, तो, तो हमारे पास ये Indeterminate फॉर्म में शामिल है। तो इसके लिए हम क्या कर देंगे, सबसे पहले टेकिंग लॉग ऑन, देखो taking log on both side हम क्यों करते हैं, जो पावर वाले क्वेश्चन होते हैं ना सभी में हमें ऐसा करना होता है ताकि हम इसको आगे लेके आ सकें, तो इसलिए हम लिखते हैं taking log on both sides. तो देखिए ये हो जाएगा log y equal to limit x x tend to pi by two, ये आगे आ जाएगा टेन एक्स और यहाँ पर हो जाएगा इंटू में log साइन एक्स। अब देखिए यहाँ पर लिमिट पुट करके देखते हैं तो देखो टेन पाई बाई टू मतलब कि infinite multiply sine pi by two मतलब वन और log वन पर हमारे पास जीरो, तो हमारे पास क्या हो जाएगी जीरो इंटू में इन्फाइनाइट फॉर्म। इसके लिए हम क्या करते हैं, किसी एक को नीचे ले आएंगे, log y equal to limit x x tend pi by two और यहाँ से इस टेन एक्स को नीचे लेके आएंगे तो ये कोट की फॉर्म में हो जाएगा log इंटू में साइन एक्स, यहाँ पर आके हो जाएगा कोट एक्स। अब देखिए अब यहाँ पर लिमिट पुट करके देखते हैं तो साइन पाई बाई टू पर वन और log one पर हमारे पास जीरो, फिर कोट पाई बाई टू पर हमारे पास क्या होता है जीरो ही होता है, तो ओपन में हमारे पास जीरो हो जाएगा, हमारे पास ये हो जाएगी जीरो अपॉन में जीरो फॉर्म। इसके लिए हम क्या करते हैं यहाँ पर अप्लाई अल हॉस्पिटल रूल, तो इसके अकॉर्डिंग आप देखें log y equal to limit x x tend to pi by two, log के रिस्पेक्ट में करते हैं तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन में साइन एक्स, फिर देखिए साइन एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये हो जाएगा इंटू में कोस एक्स अपॉन में कोट एक्स है, इसका डिफ्रेंशिएशन हमारे पास क्या हो जाएगा माइनस कोसिक स्क्वायर एक्स। यहाँ से देखो कोस एक्स अपॉन में साइन एक्स, या फिर आप इसको देखो कोसिक स्क्वायर एक्स को हम किसके इक्वल लिख सकते हैं, कोसिक स्क्वायर एक्स को वन अपॉन में साइन स्क्वायर एक्स के इक्वल ना, तो इसको इस प्रकार से हम लिख देंगे किस प्रकार से माइनस कोस एक्स अपॉन में साइन एक्स, ये माइनस मैंने यहाँ पर लिख दिया है साइन एक्स इंटू में यहाँ पर क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर एक्स अपॉन में वन, इस प्रकार से हो जाएगा ना। जब हम इसकी जगह ये पुट करेंगे इसको इससे कैंसिल कर देते हैं, यहाँ पर क्या रह जाता है हमारे पास log y equal to limit x x tend to pi by two minus cos x into में साइन एक्स, लिमिट पुट करते हैं कोस पाई बाई टू पर हमारे पास क्या हो जाता है जीरो के इक्वल, और साइन पाई बाई टू पर हमारे पास क्या हो जाता है वन के इक्वल, जीरो इंटू में वन हमारे पास जीरो ही आएगा। अब देखिए हमारे पास यहाँ से क्या आ चुका है log y equal to zero, anti log ले लेंगे बोथ साइड log को रिमूव करने के लिए, ये हमारे पास हो जाएगा ई की पावर जीरो। जब भी किसी की पावर जीरो होती है तो उसको हम वन के इक्वल लेते हैं, यहाँ पर हम वाई की वैल्यू पुट कर देते हैं जो हमारे पास क्वेश्चन था, तो ये था हमारे पास question limit x x tend to pi by two into में साइन एक्स की पावर टेन एक्स, इसका आंसर हमारे पास आ चुका है इक्वल टू वन के। अब करते हैं इसका फिफ्थ का पार्ट। फिफ्थ का पार्ट क्या है देखिए, limit x x tend to zero लिख लेते हैं यहाँ पर, limit x x tend to zero, function है साइन एक्स अपॉन में एक्स की पावर वन बाई एक्स। सबसे पहले हम लिमिट पुट करके देखते हैं तो साइन जीरो पर जीरो, जीरो अपॉन में जीरो, जीरो ही आएगा, फिर वन अपॉन में जीरो, ये हमारे पास क्या हो जाएगा जीरो के इक्वल, समथिंग अपॉन में जीरो जीरो होता है, तो जीरो की पावर जीरो फॉर्म हमारे पास ये आ रही है यहाँ से। इसके लिए हम क्या कर देंगे इसको वाई के इक्वल लेट करके taking log on both sides, तो ये यहाँ से क्या आ जाएगा log y equal to ये आगे आ जाएगा, यहाँ पर लिमिट रख देते हैं, limit x x tend to zero, one upon में एक्स इंटू में लॉग साइन एक्स अपॉन में एक्स। यहाँ पर अब हम लिमिट पुट करके देखते हैं तो वन अपॉन में जीरो जीरो ही होगा, तो यहाँ से जीरो ये। फिर देखो लॉग इंटू में क्या है, साइन एक्स अपॉन में एक्स, तो यहाँ से कंप्लीट जीरो, यहाँ पर जीरो रखेंगे, साइन जीरो पर जीरो अपॉन में जीरो बाई जीरो जीरो। फिर देखो लॉग जीरो पर हमारे पास होता है इन्फाइनाइट के इक्वल, तो हमारे पास यहाँ से हो जाएगा जीरो, यहाँ से हो जाएगा इन्फाइनाइट, तो जीरो इंटू में इन्फाइनाइट फॉर्म हमारे पास ये आ रही है। किसी एक को नीचे लेके आएंगे यहाँ से, log y equal to limit x x tend to zero, इसको नीचे लेके आते हैं तो ये हमारे पास हो जाएगा लॉग साइन एक्स अपॉन में एक्स और यहाँ से हो जाएगा एक्स। फिर आप देखें यहाँ पर लिमिट पुट करके देखते हैं तो देखो ये क्या है, साइन एक्स अपॉन में एक्स, हमारे पास ऐसी आइडेंटिटी होती है यदि हमारे पास लिमिट जीरो हो वो इस प्रकार से हमारे पास हो फंक्शन साइन एक्स अपॉन में, इसको हम वन के इक्वल लेते हैं तो ये तो हमारे पास हो जाएगा वन, तो लॉग वन पर आपको पता है क्या होता है हमारे पास जीरो के इक्वल। फिर देखो यहाँ पर जीरो पुट करेंगे तो जीरो, तो हमारे पास जीरो बाई जीरो फॉर्म हो जाएगी ये। अब हम क्या कर देंगे यहाँ पर अप्लाई कर देंगे, अप्लाई अल हॉस्पिटल रूल, इसके अकॉर्डिंग देखिए log y equal to limit x x tend to zero, ये देखो लॉग के रिस्पेक्ट में करेंगे सबसे पहले तो ये हो जाएगा वन अपॉन में साइन एक्स, फिर अपॉन में इसके एक्स है इंटू में, अब इसके रिस्पेक्ट में करेंगे तो यहाँ पर you into we की आइडेंटिटी लगेगी हमारे पास, तो अपॉन में क्या होता है इस एक्स का स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पर एक्स इंटू में साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन जब हम करते हैं तो ये हो जाएगा कोस एक्स, फिर नेगेटिव का साइन, साइन एक्स को एज टी लिखेंगे और एक्स का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो इंटू में हो जाएगा वन। फिर देखें अपॉन में यहाँ पर एक्स है, इसका डिफ्रेंशिएशन वन के इक्वल, यहाँ से देखो ये तो वन कर देते हैं हम, तो यहाँ पर हमारे पास ये रह जाता है, इसमें हम लिमिट पुट कर देते हैं तो देखो ये वन क्यों किया आपको पता है, ये आइडेंटिटी होती है हमारे पास, तो देखो इसमें लिमिट पुट करते हैं जब हम, तो यहाँ पर जीरो कोस जीरो पर वन, नेगेटिव का साइन, साइन जीरो पर जीरो इंटू में वन जीरो ही हो जाएगा, फिर अपॉन में एक्स के तो ये भी जीरो, जीरो अपॉन में जीरो फॉर्म आ जाएगी। अगेन अप्लाई अल हॉस्पिटल रूल, ये देखिए क्या हो जाएगा log y equal to limit x x tend to zero, तो देखो इसका हम क्या फॉर्मूला लगाएंगे यहाँ पर you into we का, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा सबसे पहले हम एक्स को एस लिख देते हैं, कोस एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करेंगे तो साइन नेगेटिव साइन एक्स हो जाएगा। फिर देखो प्लस, अब हम क्या करेंगे कोस एक्स को एच लिखेंगे और इस एक्स का डिफरेंशिएशन करेंगे तो इंटू में वन, फिर माइनस साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कोस एक्स हो जाएगा, ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव, दोनों को कैंसिल कर देते हैं। अब वन में एक्स के रही हो जाएगा टू एक्स, यहाँ से हमारे पास क्या जाता है Log y equal to limit x x tend to zero minus x into में साइन एक्स अपॉन में टू एक्स, इसको इससे कैंसिल कर देते हैं, ये रहता है हमारे पास माइनस साइन एक्स अपॉन में टू, लिमिट पुट कर देते हैं यहाँ पर जीरो, तो साइन जीरो पर जीरो, जीरो अपॉन में टू में समथिंग हमारे पास किसके इक्वल होता है, जीरो के इक्वल। ये हमारे पास आ जाएगा log y equal to zero, और यहाँ से log को रिमूव करने के लिए एंटी log लेते हैं बोथ साइड, तो यहाँ पर ये ई की पावर में हो जाता है, और ई की पावर यदि जीरो होती है हमारे पास, ये हमारे पास हो जाता है वन के इक्वल। वाई की जगह हम पुट कर देते हैं जो स्टेटमेंट थी limit x x tend to zero sine x upon में एक्स, इसकी पावर हमारे पास one by x equal to one हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। तो वीडियो ज़्यादा लंबी हम नहीं करते हैं, इसका एक पार्ट और कर लेते हैं, फिर हम करेंगे इसके नेक्स्ट वीडियो में पार्ट। फिर देखिए नेक्स्ट पार्ट हम करते हैं, सिक्स्थ का पार्ट है। तो ये देखिए क्या है, limit x x tend to zero tan x upon में एक्स, इसकी पावर है वन बाई एक्स। सबसे पहले हम यहीं पर लिमिट को पुट करते हैं, तो देखो टेन जीरो पर हमारे पास होता है जीरो के इक्वल, अपॉन में जीरो तो ये जीरो ही होगा, फिर वन अपॉन में जीरो, समथिंग अपॉन में जीरो, जीरो के इक्वल, जीरो की पावर जीरो फॉर्म बन रही है हमारे पास ये। तो देखिए अब देखिए हम क्या करते हैं, इसको y के इक्वल लेट करके बोथ साइड log ले लेंगे, तो ये जाएगा log y equal to power आगे आ जाएगी यहाँ से, ये हो जाएगा limit x x tend to zero one upon में एक्स इंटू में log tan x upon में एक्स। अब हम यहाँ पर लिमिट पुट करके देखते हैं, तो देखिए क्या आता है हमारे पास, वन अपॉन में एक्स मीन्स जीरो पुट करेंगे तो यहाँ पर जीरो इंटू में log tan x upon में एक्स, टेन जीरो पर जीरो अपॉन में जीरो है तो जीरो अपॉन में जीरो जीरो, log zero पर हमारे पास होता है इन्फाइनाइट के इक्वल, ये आ जाएगी हमारे पास जीरो इंटू में इन्फाइनाइट फॉर्म। तो इसके लिए हम क्या कर देंगे, यहाँ पर किसी एक फंक्शन को नीचे ले आएंगे, log y equal to limit x x tend to zero, इसको नीचे लेके आते हैं तो ये हो जाएगा log into में टेन एक्स अपॉन में एक्स अपॉन में हो जाएगा यहाँ से एक्स। अब हम लिमिट पुट करके देखते हैं तो देखिए क्या होता है हमारे पास। तो देखिए हमारे पास ये एक आइडेंटिटी होती है ना, यहाँ से limit x x tend to zero, कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो हमारे पास यहाँ पर sine cos tan theta secant कुछ भी हो, तो देखो यहाँ पर टेन है तो टेन एक्स अपॉन में एक्स, ये हमारे पास किसके इक्वल हो जाएगा वन के इक्वल। तो यहाँ से ऊपर से क्या हो जाएगा log वन, log one हमारे पास होता है जीरो के इक्वल। फिर देखो यहाँ पर लिमिट पुट करेंगे एक्स की जगह जीरो, तो ये हमारे पास हो जाएगी जीरो अपॉन में जीरो फॉर्म। अब हम यहाँ पर क्या कर देंगे, अप्लाई कर देंगे, अप्लाई अल हॉस्पिटल रूल। तो इसके अकॉर्डिंग आप देखें log y equal to limit x x tend to zero, यहाँ से देखो log के रिस्पेक्ट में करते हैं, log के रिस्पेक्ट में यहाँ से क्या हो जाएगा वन अपॉन में टेन एक्स अपॉन में एक्स। फिर देखो टेन एक्स अपॉन में एक्स मीन्स you upon में वी की फॉर्म में है, इसका करते हैं अपॉन में हो जाएगा एक्स स्क्वेयर, ऊपर एक्स इंटू में टेन एक्स का डिफ्रेंशिएशन ये हो जाएगा सीकेंट स्क्वेयर एक्स, फिर नेगेटिव का साइन इसको एज लेते हैं टेन एक्स इंटू में वन का डिफ्रेंशिएशन ये हो जाएगा वन अपॉन में आप देखें एक्स है तो ये वन हो जाएगा यहाँ से, और इसको जब हम सोल्व करते हैं तो देखो ये हमारे पास आइडेंटिटी बन रही है ना यहाँ पर, तो इसको तो हम इक्वल वन ले लेंगे, हमारे पास ये रहता है। अब यहाँ पर हम लिमिट पुट करके देखते हैं तो देखो जीरो, यहाँ पर जीरो, यहाँ पर जीरो एंड यहाँ पर जीरो, यहाँ पर जीरो, लेकिन सीकेंट जीरो पर वन होता है तो ये जीरो ही हो जाएगा क्योंकि वन के साथ जीरो की मल्टीप्लाई होगी जीरो ही। फिर टेन जीरो पर जीरो, ये वन के साथ जीरो, यहाँ पर भी जीरो, हमारे पास यहाँ से क्या आ जाती है अगेन जीरो अपॉन में जीरो फॉर्म। अगेन हम यहाँ पर क्या कर देंगे, apply again apply L'Hopital rule. तो अब की बार देखें क्या हो जाएगा, log y equal to limit x x tend to zero. ये देखिए u into we की फॉर्म बन रही है, यहाँ से x को एज लिख देते हैं, सीकेंट स्क्वायर एक्स का करते हैं तो पावर के रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा ये टू सीकेंट एक्स। अब सीकेंट एक्स का करेंगे तो ये क्या हो जाएगा सीकेंट एक्स इंटू में टेन एक्स। फिर देखें प्लस, अब हम क्या कर देंगे सीकेंट स्क्वायर एक्स को ऐसे लेंगे, एक्स का करेंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा सीकेंट स्क्वायर एक्स इंटू में वन नेगेटिव टेन एक्स है, इसका डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा यहाँ से सीकेंट स्क्वायर एक्स। फिर देखो यहाँ से ये पॉजिटिव सीकेंट स्क्वायर एक्स है, ये नेगेटिव, दोनों क्या हो जाएंगे कैंसिल, यहाँ से अपॉन में एक्स स्क्वायर है तो इसका डिफ्रेंसिएशन टू एक्स के इक्वल। फिर देखो यहाँ से क्या हो जाएगा limit x x tend to zero, यहाँ से देखो एक्स इंटू में सीकेंट एक्स और यहाँ पर सीकेंट एक्स है, दोनों को multiply secant square x into में टेन एक्स अपॉन में टू एक्स। फिर देखो इसको इसके साथ कैंसिल, इसको इसके साथ कैंसिल, क्या रह जाता है हमारे पास limit x x tend to zero secant square x into में टेन एक्स। लिमिट पुट कर देते हैं, यहाँ पर जीरो करेंगे तो वन, लेकिन टेन जीरो पर हो जाएगा जीरो के इक्वल, तो हमारे पास ये जीरो ही आ जाएगा। Log y equal to zero, anti log लेके लॉग को रिमूव करते हैं, y equal to की power zero, y equal to one, जो हमारे पास स्टेटमेंट थी वो हम y की जगह रख देते हैं, ये हो जाएगा limit x x tend to zero tan x upon में एक्स की power one by x equal to one, हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। तो आज हमने किए हैं एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री के सेकंड क्वेश्चन के सिक्स्थ पार्ट तक। नेक्स्ट वीडियो में कोशिश रहेगी कि इस एक्सरसाइज को कंप्लीट किया जाए। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।